hello friends, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है दोस्तों आपके अपने channel Renu the kitchen channel पे। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, आज हम बनाने जा रहे हैं आंवले का अचार। घर पे किस तरीके से आंवले का अचार बना सकते हैं और इसको एयर टाइट डब्बे में भर के इसको स्टोर भी कर सकते हैं चार पाँच महीने के लिए। आंवले सर्दियाँ आ रही हैं, आंवले भी आ रहे हैं इस टाइम पे, तो बाज़ार से लाइए और आंवले का अचार बनाइए। बहुत ही टेस्टी बनता है आंवले का अचार और खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। तो चलिए बनाते हैं आंवले का अचार। बनाने से पहले अगर आप सभी ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, क्यों आप सभी को मेरे चैनल पर अच्छी रेसिपियाँ देखने को मिलेंगी। और बेल आइकन बटन क्लिक करना दोस्तों ना भूलिएगा। तो चलिए बना लेते हैं बहुत ही बढ़िया सा आंवले का अचार। तो चलिए दोस्तों बना लेते हैं आंवले का अचार। तो ये देखिए हमारे बढ़िया से आंवले हैं। यहाँ पे आंवले मैं लूँगी दो किलो। ये देखिए देखने में आंवले भी काफ़ी अच्छे लगते हैं। तो इसको सबसे पहले हम क्या करेंगे, आंवलों को हम अच्छी तरीके से पानी में डाल के वॉश कर लेंगे। उसके बाद ही हम कुछ करेंगे, उसके बाद ही हम अचार डालेंगे। तो दोस्तों आंवले बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं, इस ये बाल भी काले करते हैं और बहुत फ़ायदेमंद होते हैं। तो इसलिए आज आंवले का अचार डाल के हम इस आंवले को खाएंगे, जिससे फ़ायदेमंद होते हैं आंवले। तो यहाँ पे मैंने पानी में डाल दिए हैं और इसको अच्छी तरीके से पानी में हम धो के दो तीन बार, फिर उसके बाद इसको हम, ये देखिए यहाँ पे मैंने चलनी रख दी है, नीचे हमने भगोनी रखी है, भगोनी में हमने थोड़ा सा पानी रख लिया है। ये देखिए गर्म हो चुका है पानी, बढ़िया अच्छा पानी गर्म हो जाए उसके ऊपर हमने चलनी रख ली है। फिर हम उसके ऊपर रखेंगे चलनी के ऊपर आंवले। इस तरीके से हमें आंवले को भपियाना है, भाप से बनाना है हमें इसको। भाप से ही ये इस तरीके से हो जाएंगे। इसको पानी में डाल के उबालने की कोई ज़रूरत नहीं है हमें। इसी तरीके से इसको हम उबाल लेंगे, जिससे हमारे आंवले अच्छे हो जाएंगे। फिर इसको हम ढक के अब पकने देंगे। तो चलिए आइए देखते हैं खोल के। तो देखिए दोस्तों ये हमारे आंवले हो चुके हैं, आपको भी दिख रहा होगा बिल्कुल खिल गए हैं आंवले हमारे। तो इसको अब हम निकाल लेंगे और चलनी में से फिर ठंडे होने देंगे। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे मैंने इसको एक प्लेट में निकाल लिया है। ये आंवले हमारे ठंडे हो गए हैं। उसी के बाद मैं इनकी कलियां इस तरीके से निकाल रही हूँ। ठंडे होने के बाद ही हम इस कलियों को निकालेंगे, क्यों गर्म में तो हमारे हाथ जलेंगे, इसलिए इनको हम ठंडे होने तक इंतज़ार करें। फिर इस तरीके से कली निकालें और बीजों को अलग निकाल दें, हटा दें। तो सभी आंवले को हम इसी तरीके से कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए सभी कलियाँ मैंने निकाली हैं एक एक करके, आपको दिख रहा होगा सभी आंवलों की कलियाँ मैंने कर ली हैं, निकाली हैं। और इसको अब हम थोड़ा अच्छे से फैला के रख देंगे। उसके बाद ही हम दस पंद्रह मिनट के लिए फैला के रख देंगे। उसके बाद हम डालेंगे अचार।
तो देखिए दोस्तों 10-15 मिनट हो चुके हैं जो आंवले हमने फैला के रखे हुए थे। तब अब इसमें हम बनाते हैं अचार। तो इसमें मैंने ली है दो चम्मच नमक। नमक को हम डालेंगे पहले तो। दोस्तों, हम इसी तरीके से आंवले के चारों तरफ़ फैला फैला के डालेंगे, जिससे हमारा अचार अच्छे से डले, एक तरफ़ नहीं डालेंगे। ये है दो चम्मच सौंफ, पिसी सौंफ है जो मैंने पीस ली थी घर पे। आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर है। यहाँ मैं लाल मिर्च पाउडर कम ऐड कर रही हूँ, अगर आपको थोड़ा ज़्यादा चटपटा खाना है तो आप मात्रा बढ़ा सकते हैं। और इसमें आधी चम्मच मैं डाल रही हूँ हल्दी पाउडर। एक तरफ़ मसाले को ना डालें, इसी तरीके से फैला के डालें। और ये है पीली सरसों, आराम से आपको बाज़ार में मिल जाएगी। पीली सरसों है, पीली सरसों है 250 ग्राम। इसको हम चारों तरफ़ फैला के डाल देंगे। अब ये देखिए, हमने सारे मसाले फैला के डाले हैं, जिससे हमारे आंवले में, सारे आंवलों में अच्छी तरीके से मसाला मिल जाएगा और बढ़िया सा अचार रेडी होगा बनके। इसमें हम डालेंगे, ये देखिए, आधा कप ऑयल, आधा कप ऑयल लिया है। अब इसी सब चीज़ों को हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। ये इस तरीके से आंवले का अचार काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। आप भी ज़रूर अपने घर पे इसी तरीके से आंवले का अचार बनाइए। और सबसे अच्छी बात है, इसको हम स्टोर करके रख सकते हैं, कभी भी मन हो हम आराम से निकाल के इसको खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है दोस्तों। आप भी इसी तरीके से अपने घर पे आंवले का अचार ज़रूर डालिएगा। और मिक्स कर लेंगे। तो आइए दोस्तों, अचार बनके रेडी हो चुका है। बहुत ही बढ़िया हमारा आंवले का अचार। आप भी इसी तरीके से बनाइएगा, आपको भी काफ़ी टेस्टी लगेगा। अब इसको हम एक एयर टाइट डब्बे में इस तरीके से भर के रख देंगे। अगर आप सभी को मेरा ये आंवले के अचार की रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा शेयर ज़रूर करें और मुझे ऐसे ही कमेंट करके बताते रहें जैसे कि आप बताते हैं। तो ये देखिए हमारे आंवले का अचार बनके रेडी हो चुका है। अब ये जो बचा है उसको भी मैं एक एयर टाइट डिब्बे में भर के रख दूंगी और आराम से चार पाँच महीने इसको हम खा सकते हैं आराम से। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलते हैं हम सभी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.